माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने पूरे बिहार में जो मुद्दे की राजनीति की है, यानी नौकरी, विकास, रोजगार, जो गांधी मैदान रैलियों के लिए जाना जाता था, वह गांधी मैदान आज नौकरियों के लिए जाना जाता है। बिहार का मुद्दा है महंगाई, बेरोजगारी, जो शासन व्यवस्था की बात है वो, ये मुद्दे से क्यों भटकना चाह रहे हैं? ये क्यों नहीं डिबेट करना चाह रहे हैं? जनता को मुद्दे से भटकाने वाली बात है, उनको तो जवाब देना चाहिए कि दस साल में मैंने क्या किया, कितने लोगों को सरकारी नौकरी सरकारी नौकरियां दी।
जवाब तो दे रहे हैं, दिखा रहे हैं कि क्या क्या किए हैं।
ये जनता सब कुछ समझती है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं DTW 24 news और मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। इस वक्त हम मौजूद है राजद कार्यालय में। हमारे साथ बात करने के लिए राजद के विधायक Ranvijay Sahu हैं। अब इनसे ही बात करते हैं कि आज जो है उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, जिस तरीके से उन्होंने कहा कि उस गांव में, उस जिले में किस मुंह से लालू यादव अपनी बेटी को लेके पहुंचेंगे, क्योंकि उस गांव से ही उनकी बहू थी जो कि घर से भगाया था, और उसी गांव में जो है कैसे कल जाएंगे अपनी बेटी को लेकर और किस मुंह से। वहां की जनता तो उन्हें ढूंढ रही है लालू यादव को और साथ ही साथ राबड़ी देवी को, क्योंकि उनके बेटी के, उनके उस गांव की बेटी के साथ बहुत ही बदसलूकी की है। अब इनसे ही जानने की कोशिश करते हैं, क्या कहिएगा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता महागठबंधन की जो मजबूती है, जिस प्रकार से टिकट का वितरण हो रहा है, माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव ने जो संकेत दिए हैं, इनके पांव फूल गए हैं। आज इनके पास तो कोई मुद्दा है नहीं, आखिर जनता से किन मुद्दों पर वोट मांगने जाएंगे? इन्होंने तो जनता से जो वादा किया, सभी वादा में इन्होंने फेल हैं। तो गांव में कहावत है कि काठ के हारी बार बार नहीं चढ़ती, तो पूरी तरह से जनता इनको नकार चुकी है। और माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने जिस महागठबंधन का निर्माण किया है, भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के खात्मा के लिए, और बिहार एक संकेत दे रहा है, जो बिहार जहां पूरी तरह से यहाँ हम कह सकते हैं नफरत की राजनीति, कभी मंदिर कभी मस्जिद, कभी हिंदू कभी मुस्लिम, कभी हिंदुस्तान और पाकिस्तान में जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी उलझाने का प्रयास किया है, और उसको माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने पूरे बिहार में जो मुद्दे की राजनीति की है, यानी नौकरी, विकास, रोजगार, जो गांधी मैदान रैलियों के लिए जाना जाता था, वह गांधी मैदान आज नौकरियों के लिए जाना जाता है। तो एक बड़ा बदलाव हुआ है बिहार में, और बिहार का जो बदलाव होता है वह देश में बदलाव होता है। तो पूरी तरह से इनके पास कोई मुद्दे नहीं है। और रोहिणी आचार्य जी ने जो संकेत दिए हैं, जो विचार दिए हैं और जो उनका त्याग हुआ है, एक पिता पुत्र का, एक पुत्री का जो रिश्ता और जो भावना, हमें लगता है कि पूरे देश उनके इस त्याग को, इस भावना को देख रहा है। महिलाओं में जो संदेश गया है, भारत में महिलाओं की पूजा होती है हिंदुस्तान में, और उसमें उन्होंने जो पिता के प्रति जो समर्पण है, हमारा संस्कृति, हमारा विरासत को यह याद करता है और पूरी तरह से बिहार और देश की संस्कृति मजबूत हुई है। और महिलाओं ने जो अपना एक सम्मान इस राष्ट्रीय जनता दल के तौर पे जो उनको टिकट मिला है, पूरा सारण नहीं पूरे बिहार की जनता खुश है और भारी वोट से जीत के आनी है।
भारतीय जनता पार्टी के तरफ से कहना है कि सारण जिले से तो उन्हें टिकट दे दिया है लालू यादव, लेकिन जीतने की कोई आशंका नहीं, कोई भी चांस नहीं है। हंड्रेड में 99% कर दिए, 101% भी उन्हें जीत नहीं सकते, क्योंकि उन अपनी बहू के साथ जो बदसलूकी की है वहाँ की जनता उन्हें बुला रही है, खास करके उस गांव की बेटी और महिला पूछने के लिए।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेता माननीय उप मुख्यमंत्री जी विजय सिन्हा जी कोई भविष्यवक्ता नहीं है। कभी बोलते हैं वो नहीं जीतेगा, कभी बोलते हैं अब की बार चार सौ के पार। अरे वोट हुआ नहीं, काउंटिंग हुई नहीं और आप कह रहे हैं चार सौ के पार। तो ये सब टीवी में दिख रहा है, वहीं उनका लहर दिख रहा है। जनता के बीच कोई लहर नहीं है, जनता के बीच मुद्दे की लड़ाई हो रही है। तेजस्वी एक तरफ तेजस्वी प्रसाद यादव जी हैं जो लोगों के बीच रोजगार लेके गए हैं, लोगों के बीच एक विचार लेके गए हैं, लोगों के बीच संदेश लेके गए हैं, और दूसरी तरफ मोदी की नकली गारंटी यानी ठगने वाली गारंटी है वो जनता के बीच। अब जनता तो निश्चित रूप से मैदान में है और जनता तो डायरेक्ट जवाब देती है, फैसला देती है, फैसला का बिगुल बज चुका है।
आपने भी जिस तरीके से कहा कि एक बेटी जो है पिता को किडनी दान देकर अपनी फर्ज निभाई, तो एनडीए गठबंधन के तमाम नेताओं मंत्रियों का कहना है कि क्या एक बेटी तो अपना फर्ज निभा दी अपने पिता के साथ, पिता क्या एक बेटी का बाप का फर्ज ऐसे निभाए टिकट दे के अपनी बेटी को, यही फर्ज निभाना हुआ।
देखिए देखिए बिहार का मुद्दा वो नहीं है, बिहार का मुद्दा है महंगाई, बेरोजगारी, जो शासन व्यवस्था की बात है वो, ये मुद्दे से क्यों भटकना चाह रहे हैं, ये क्यों नहीं डिबेट करना चाह रहे हैं? आज देश में इन्होंने कहा था अच्छे दिन लाएंगे, पेट्रोल डीजल के दाम कम करेंगे, रसोई गैस के काम कम करेंगे, प्रत्येक प्रत्येक सांसद दो दो गांव को गोद लेने का काम करेंगे, किसानों को आय दुगुना करेंगे, गरीबों के पक्के मकान बनाएंगे।
कह तो रहे हैं अच्छे दिन ला रहे हैं, भ्रष्टाचार हटा रहे हैं, कह रहे हैं।
आखिर क्या हुआ इनके वादे? बिहार के नौजवान पूछता है मोदी जी से, बिहार के युवा पूछता है अमित शाह से, तो इनके दिन अब बिल्कुल खत्म हो चुके हैं और पूरी तरह से जनता के बीच से ये नकारे जा रहे हैं। लगातार ये लोग चुनाव में जा रहे हैं, जनता खदेड़ रही है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, खदेड़ ये लोग जवाब नहीं दे पा रहे हैं। इसीलिए पूरी तरह से महागठबंधन परिवार एकजुट होके ए टू जेड के तरह मजबूती के साथ 2024 में हम लोग 40 के 40 सीट जीतेंगे।
कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी तो कह ही रही है, साथ ही साथ जनता भी पूछ रही है कि लालू यादव के परिवारवाद कब खत्म हो गए। एक बेटी बची थी, अपनी बेटी को टिकट दे दिए।
देखिए, ये सब जो है राष्ट्रीय जनता दल ए टू जेड की पार्टी है। आज Ranvijay Sahu भी मोरवा का विधायक है, Ranvijay Sahu भी राष्ट्रीय जनता दल का प्रधान महासचिव है, लेकिन कुछ लोग भारतीय जनता पार्टी के लोग उससे ज़्यादा कोई परिवारवाद हो ही नहीं सकता। आज बताइए, सीपी ठाकुर जी है, सीपी ठाकुर के बेटा विवेक ठाकुर कहाँ गए आप? रविशंकर प्रसाद जी कौन है? राजनाथ सिंह के पंकज सिंह कौन है बेटे? ये सब देखिए, जनता मोहर लगाती है, जनता मोहर लगाती है, वही लोकतंत्र के मंदिर में जाते हैं।
कहते हैं कि वो तो मान लीजिए एक पीढ़ी से दो पीढ़ी चला, उनके लालू यादव के तरह तो पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी थोड़ी चल रहा है।
ये सब देखिए, जनता को मुद्दे से भटकाने वाली बात है। उनको तो जवाब देना चाहिए कि 10 साल में मैंने क्या किया, कितने लोगों को सरकारी नौकरी सरकारी नौकरियां दी।
जवाब तो दे रहे हैं, दिखा रहे हैं कि क्या क्या किए हैं।
ये जनता सब कुछ समझती है और अंतिम फैसला तो जनता को लेना है। लोकतंत्र में अधिकार है, सबको अधिकार है मैदान में जाने का, फैसला तो जनता के हाथ में है।
ये थे हमारे साथ Ranvijay Sahu, जो कि साफ शब्दों में जिस तरह से रोहिणी आचार्य को टिकट मिला है सारण जिले से, वो वहाँ पे कल पहुंचेंगी। आज जो है जिले में पहुंचने से पहले बाबा हरिहरनाथ का पूजा अर्चना की पूरे परिवार के साथ। फिलहाल हमारी खबर में इतना ही। आप लोग देख रहे थे DTW 24 news। धन्यवाद।